Hi guys, welcome to crazy GS Adda. आज हम आप लोग के लाए हैं history se sambandhit top ten most important question, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आने वाले कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स क्वेश्चन तो दस ही है, लेकिन हम इसके साथ एक्स्ट्रा फैक्ट जो बताएंगे वे पचास क्वेश्चन के लगभग बराबर होंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत में नहीं हुई थी। फ्रेंड्स आपको बताना है, ये जो चार ऑप्शन दिया है, चार धर्म सुधारक है, इनमें से किसका मृत्यु भारत में नहीं हुआ था। फ्रेंड्स ऑप्शन है ज्योतिबा फूले, राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि राजा राम मोहन राय की मृत्यु भारत में नहीं हुई। कहाँ पे हुई है ये बताएंगे हम आपको, आप लोग देखिएगा। तो फ्रेंड्स राजा राम मोहन राय से संबंधित हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं, आप लोग उसे ध्यान से देखिएगा। तो फ्रेंड्स पहला पॉइंट बनेगा कि राजा राम मोहन राय का जन्म कब हुआ था। तो बाईस मई सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पश्चिम बंगाल में राजा राम मोहन राय का जन्म हुआ था। उसके बाद इसका मृत्यु कब हुआ था? सत्ताईस सितंबर अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में इसका मृत्यु हो गया था। कहाँ पे हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा तो ब्रिटेन में हुआ था, इंग्लैंड में। इंग्लैंड में कहाँ? ब्रिस्टल के पास स्टापलेटोन नामक जगह पे इसका मृत्यु हो गया था मेनिनजाइटिस के कारण। फ्रेंड्स एक बीमारी है मेनिनजाइटिस, इसके कारण इसका मृत्यु हो गया था इंग्लैंड में, ब्रिस्टल के पास स्टापलेटोन में। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा, इसका मृत्यु भारत में नहीं हुआ था। फ्रेंड्स और इससे संबंधित क्वेश्चन बनेगा, जिस तरह हुआ ब्रह्म समाज की स्थापना के किसने किया, तो राजा राम मोहन राय ने किया था। उसके बाद मिरातुल अखबार, संवाद कौमुदी, ये सारे राजा राम मोहन राय के द्वारा रचना किया गया। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछेगा नेक्स्ट कि भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता? तो राजा राम मोहन राय को ही भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता। और आधुनिक भारत का जनक भी भारतीय किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक और भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। फ्रेंड्स और राजा राम मोहन राय के ही प्रयास से ये जो मतलब कुप्रथा थी, सती प्रथा थी फ्रेंड्स, ये बहुत दिनों से चली आ रही थी। इसी के प्रयास के बावजूद उस समय भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा का अंत किया था। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स इतना सारा क्वेश्चन बनता है राजा राम मोहन राय से। फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन को आप देख लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गदर पार्टी की स्थापना कब और कहां पर हुई? तो फ्रेंड्स ये जो पार्टी थी गदर पार्टी, इसकी स्थापना कहां पर हुई थी और किसने किया था? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है अमेरिका उन्नीस सौ तेरह, इंग्लैंड उन्नीस सौ सत्रह, डेनमार्क उन्नीस सौ इक्कीस, स्कॉटलैंड उन्नीस सौ पच्चीस। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि अमेरिका में उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना किया गया था। पूछेगा किसके द्वारा किया गया था? तो लाला हरदयाल के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सन फ्रांसिस्को शहर में उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में किया गया था। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन शुरू होने के समय भारत के वायसराय कौन थे? फ्रेंड्स ये जो असहयोग आंदोलन थे इसका जो इसको जो शुरुआत किया गया था, शुरू किया गया था, उस समय भारत के वायसराय कौन थे? ऑप्शन है Lord Canning, Lord Chelmsford, Lord Reading, Lord Irwin. तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे उस समय भारत के वायसराय। फ्रेंड्स कब? 1920 में। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछेगा असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुआ था? तो एक अगस्त 1920 में असहयोग आंदोलन को शुरू किया गया था। क्वेश्चन पूछेगा इसका नेतृत्व किसने किया था असहयोग आंदोलन का? तो महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया था। लेकिन इस आंदोलन को गति मिला था 1921-22 में, वो जो कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नामक जो स्थान है वहाँ पे पुलिसकर्मियों को जलाकर मार दिया गया था, 22 पुलिसकर्मियों को। तो फ्रेंड्स उस समय चौरी चौरा घटना के बाद ही महात्मा गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को चौरी मतलब असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया था, जिसके कारण बड़े-बड़े नेता को ठेस पहुंचा था, जैसे मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास। तब ये लोग क्या किया कि असहयोग आंदोलन को मतलब छोड़ दिया, वो लोग अलग होकर एक नया पार्टी का स्थापना किया जिसका नाम रखा क्या, स्वराज पार्टी। तो फ्रेंड्स स्वराज पार्टी का स्थापना पूछेगा कब किया गया था? तो 1 जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी की स्थापना किया गया था और इसका अध्यक्ष था कौन? चितरंजन, चितरंजन दास, सी आर दास, और इसका महासचिव बना था प्रथम मोतीलाल नेहरू, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे। और इसका प्रथम सम्मेलन हुआ था इलाहाबाद में। कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में। फ्रेंड्स इस सारे क्वेश्चन को आप ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी? फ्रेंड्स ये जो मुगल सम्राट का मतलब मुगल एम्पायर का अंतिम सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछता पूछता है कि मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? बहादुर शाह जफर। और इसका मृत्यु कहाँ पे हुआ, इस क्वेश्चन में ही बताया गया। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है दिल्ली में, लाहौर में, रंगून में, तेहरान में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि रंगून में बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुआ था। फ्रेंड्स ये बर्मा की राजधानी रंगून थी, जिसका अभी वर्तमान नाम क्या है? म्यांमार। तो फ्रेंड्स वहीं पे बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गया था। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। रंगून कहाँ पे है वर्तमान में? तो म्यांमार में है। म्यांमार का पुराना नाम बर्मा। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन को आप ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुगलों की राजभाषा थी, जो फ्रेंड्स मुगल एम्पायर एम्पायर थी, मुगल एम्पायर, उनका राजभाषा क्या था? ऑप्शन है अरबी, हिंदी, फारसी, उर्दू। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, क्या है? फारसी। मुगलों का राजभाषा फारसी थी। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा मुगलों का धार्मिक भाषा क्या थी? तो फ्रेंड्स धार्मिक भाषा उन लोगों का था अरबी, लेकिन राजभाषा था फारसी। आप ये दोनों बातों को याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स वीडियो को अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कीजिएगा, ताकि हम और भी ज़्यादा पावरफुल होके पढ़ाएं आप लोगों को। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन तीर्थंकर महावीर की मृत्यु हुई थी? फ्रेंड्स आपको बताना है किस जगह पर, किस स्थान पर महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी। फ्रेंड्स ऑप्शन है कुशीनगर, वैशाली, राजगिरी, पावापुरी। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि पावापुरी में महावीर स्वामी की मृत्यु हो गई थी। फ्रेंड्स, इससे संबंधित हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। तो पहला क्वेश्चन बनेगा, इसका जन्म कब हुआ था? तो 540 ईस्वी में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो ये वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था और इसका मृत्यु हो गया था चार सौ अड़सठ ईस्वी में। कहाँ पे? पावापुरी में। तो फ्रेंड्स, ये जैन धर्म के क्वेश्चन पूछेगा किस नंबर के तीर्थंकर थे? तो ये जैन धर्म के चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे कौन? महावीर स्वामी। और प्रथम कौन था? ऋषभदेव। कौन था? ऋषभदेव। चौबीसवां था महावीर स्वामी। फ्रेंड्स, आप इसे ध्यान में रखिएगा। लेकिन जैन धर्म का संस्थापक था ऋषभदेव, लेकिन जब पूछेगा क्वेश्चन कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो ये महावीर स्वामी ही थे जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक, जो कि चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे। फ्रेंड्स, आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलते अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर के शासनकाल में केंद्रीय मशीनरी द्वारा मान्यता प्राप्त मिलिट्री विभाग का प्रधान कौन था? फ्रेंड्स, अकबर के समय मिलिट्री विभाग का प्रधान कौन था, आपको बताना है। ऑप्शन है दीवान, मीर बख्शी, बख्शी, मीर समन। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, क्या? मीर बख्शी। उस समय मिलिट्री विभाग का प्रधान कौन था? मीर बख्शी। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलते अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अंग्रेज को जहांगीर के द्वारा खान की उपाधि दी गई थी? तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि कौन सा अंग्रेज था जिनको जहांगीर के द्वारा खान की उपाधि प्रदान की गई थी। ऑप्शन है captain Hawkins, sir Thomas Roe, Edward Vere, none, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि कैप्टन हॉकिंस को जहांगीर के द्वारा खान की उपाधि दी गई थी। फ्रेंड्स, वैसे तो ये जो मतलब कैप्टन हॉकिंस थे, ये क्वेश्चन पूछेगा किसका राजदूत था, तो ये इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का राजदूत था। फ्रेंड्स, इन्होंने अकबर के समय में भी आया, लेकिन बाद में ये इन्होंने अपने जहाज को 1909 ईस्वी में, मतलब 1609 ईस्वी में जहांगीर के समय भी आ-, आया, लेकिन इसके दरबार में इनको जगह नहीं मिली, यानी कि जहांगीर इनको मना कर दिया, व्यापारिक संबंध को स्थापित नहीं कर पाया। कौन? कैप्टन हॉकिंस। कब आया था? 1609 ईस्वी में। किसके दरबार में? जहांगीर के दरबार में। इनको जहांगीर के द्वारा खान की उपाधि भी दिया गया था। जब इसको जेम्स प्रथम इंग्लैंड के राजा इसको दूत बनाकर भारत भेजा व्यापारिक संबंध बनाने के लिए, लेकिन यह बनाने में असफल रहा। फ्रेंड्स, इसको राज दरबार में, जहांगीर के राज दरबार में इसको जगह नहीं मिला और ये बाद में लौट के चल गया। लेकिन कुछ समय बाद सोलह सौ कब? पंद्रह ईस्वी में, सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में मतलब जेम्स प्रथम क्या ही था वास्तविक मतलब दूत था। कौन? सर थॉमस रॉ। कौन था? सर थॉमस रॉ को भारत भेजने का फैसला किया। जैसे ही जहांगीर को पता चला कि ये जेम्स प्रथम का वास्तविक दूतवास है, मतलब दूत है जो भारत आने वाला है, उसको क्या कहा अपने सेना से उसको संरक्षित करके मतलब संरक्षण देकर मतलब लाया जाए। पहला मतलब कहाँ पे सभा लगा था, तो राजस्थान के अजमेर में सभा लगा था, वहीं पे उसको बुलाया गया था। किसको? सर थॉमस रॉ को। और जाके तभी से ही मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी इंग्लैंड भारत के साथ व्यापार करना शुरू कर दिया और इसको व्यापार करने का अधिकार भी दे दिया जहांगीर। किसको? सर थॉमस रॉ को। उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार शुरू कर दिया था। तो फ्रेंड्स आप इतना सारे क्वेश्चन को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछेगा, हम फिर से दोहरा दे रहे हैं। कैप्टन हॉकिंस सोलह सौ नौ ईस्वी में जहांगीर के समय में खान की उपाधि दिया गया था। उसके बाद सर थॉमस रॉ सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में व्यापारिक संबंध स्थापित कर लिया था। अब बाद में व्यापार करना शुरू कर दिया था। तो फ्रेंड्स इतना सारे क्वेश्चन को आप ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। फ्रेंड्स बुद्ध जो बौद्ध धर्म है, मतलब बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध है, गौतम बुद्ध के द्वारा गया जो प्रथम प्रवचन थे उनको क्या कहा जाता है? ऑप्शन है महाभिनिष्क्रमण, महापरिनिर्वाण, महामस्तकाभिषेक, धर्म चक्र परिवर्तन। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, धर्म चक्र परिवर्तन। तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध के द्वारा गया प्रथम प्रवचन को धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। जब घर को त्याग दिया था तो महाभिनिष्क्रमण कहलाता था, जब उसको मतलब मृत्यु प्राप्त हुआ तो महापरिनिर्वाण कहलाता था, लेकिन जब प्रथम प्रवचन दिया था तब धर्म चक्र परिवर्तन कहलाया। फ्रेंड्स आप इस सारे बातों को ध्यान में रखिएगा। उसको ज्ञान की प्राप्ति होती है बोध गया में, लेकिन प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में और सर्वाधिक उपदेश दिया था श्रावस्ती में। फ्रेंड्स ये तीनों बातों को आप ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्यभट्ट भारत के प्रसिद्ध डॉट डॉट थे। फ्रेंड्स आर्यभट्ट जो थे भारत के प्रसिद्ध क्या थे? कवि थे, भौतिक विज्ञानी थे, गणितज्ञ थे, वैद्य थे। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि गणितज्ञ थे। आर्यभट्ट को क्या थे? गणितज्ञ। गणितज्ञ के साथ ही साथ ये ज्योतिषविद भी थे। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। आर्यभट्ट का जन्म हुआ था चार सौ छिहत्तर ईस्वी में पाटलिपुत्र में हुआ था और इन्होंने ही जीरो का मतलब खोज किया था, लेकिन वैसा मतलब ठीक से मतलब बहुत सारे गणितज्ञ इसको नहीं मानते, क्योंकि अगर मान लिए पाँचवीं शताब्दी में इन्होंने जीरो का आविष्कार किया था तो इससे पहले भी था ना, मतलब रावण का दस सिर था, दस में तो जीरो आया था, वो जीरो फिर कहाँ से आया? उसी तरह कौरव में एक सौ भाई था, एक सौ कहाँ से आया? तो फ्रेंड्स ये फिक्स नहीं हुआ कि ये आर्यभट्ट ही ने खोज किया, लेकिन सब पढ़ता है, मतलब सबको पता है नहीं आर्यभट्ट ही क्या, तो इसलिए सब पढ़ता है शून्य का खोज किसने किया? आर्यभट्ट ने किया था, लेकिन ये बात प्रूफ के साथ नहीं है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसे भी ध्यान में रखिएगा। और इसका एक कृति है महत्वपूर्ण आर्यभट्टीय और उसके बाद आर्यभट्ट सिद्धांत इन्हीं का कृति है आर्यभट्ट का। तो फ्रेंड्स आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज का टॉप टेन क्वेश्चन यहीं तक खत्म हुआ। तो फ्रेंड्स I hope सारे आप क्वेश्चन समझ भी लिए होंगे। अगर आप नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल Crazy GS Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक फ़ोन में पहुंच जाए।
Thanks for watching video, धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के तड़का भड़का क्वेश्चन के साथ।